बाबा साहब भीमराव अमबेदकर के नाम पर सियासत करने वालों पर पीम मोदी ने निशाना साधा है पीम ने कаться है कि बाबा साहब के नाम पर सियासत न करें बल्कि उनके दिखाय रास्ते पर चले आपने देखा होगा पिछले कुछ दिनों से दल्यतों का अंदोलन हो रहा है उसको लेकर जम कर राजनीती की जा रही है इस पर प्रधान मंत्री मोदी आज बोले हैं और उन्होंने ये कहा है कि उनके नाम पर राजनीती ना करें बलकि उनके दिखाय हुए रास्ते पर चलें दिया है और उन्होंने कहा है कि इस पर सियासत नहीं करनी चाहिए अंबेद करके बताय हुए रास्ते पर लोगों को चलना चाहिए बाबा साब को राजनिती में घसेटने के बजाएं बाबा साब आम्बेड करने हमें जो राश्ते दिखाये हैं उस राश्ते पर चलने के लिए हम सब अगर प्रयास करेंगे जिसके अंदर बंधूता इसका महत्मा है उस बंधूता को छोड़ करके हम कभी आगे नहीं बढ़ सकते हैं हमें हर किसी के कल्याण के लिए सब्का साथ सब्का विकास इसी मंत्र को लेकर करके हम चने हैं और हम समाज के आखरी छोर पर बैटे हुए लोगों के हकों के लिए जीने मरने वाले लोग हैं और हम जीवन भर समाज के क्योंकि महात्मा गांदी ने हमके यह रास्ता जिखाया है कि समाज का जो आखरी छोर पर बैटा है उसकी सबसे पहले चिंता करनी चाहिए और सरकार की जिम्यवारी होती है और सरकार उस दाइट पर को निभा रही है रवेंदर हमारे साथ मौझूद है रवेंदर लगातार अमबेटकर के नाम को लेकर राजनीती हो रही है और पी-एम की इस बात को किस तरह से देखा जाए सबसे गरीब है उनके उत्थान करना ही हमारे सरकार का लक्ष है तो कहीं न कहीं प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी ने निशाना साथ है उन विरोधियों पर विपक्षियों पर जो एस्टी के लेकर या फिर भीमराव राम जी अमबेटकर के नाम जो ला गया उसको लेकर जो आरोप लगा रहे थे और सियासत क्या जारा था उसका उन्होंने अपने ही धंग से जवाब दिया जब वेस्टन कोट एनेक्सी का उद्गाटन कर रहे थे प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी बिलकुल और प्रधान मंत्री से जादतर विपक्ष की एक नाराज़की रहती है कि पी-म कुछ नहीं कहते हैं या पी-म ने खुद कहा है अब देखना होगा कि इस पर किस तरह से रियाग करता है विपक्ष लेकिन हमेशा अनर्गल बात नहीं कहेंगे जो सही होगा जो सही जगा होगा वहीं पर बोलेंगे यानि विपक्षी दलोग के हर आरोग का प्रधानमंत्री मोधी का हीना का ये भी बताते हैं कि हम काम कर रहे हैं हमारी सरकार काम करने के लिए आई है और हम काम कर रहे हैं और इसलिए हम राजनीती में नहीं फस्ते और अगर बाबा साब अम्बेजकर के नाम पर राजनीती ह तो लोग भी ना करें, सिर्फ उनके दिखाय रास्ते पचले